हर शराबी व्यक्तिव को ऐसा लगता है कि मैं शराबी नहीं हूँ तो उसकी क्या टेस्ट है हम आज की वीडियो में देखेंगे ताहिए आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर धीपक केड़कर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन महाराष्टे में अकुला में प्रैक्टिस करता हूँ देखो उत्सव में कोई सोशल फंक्षन में कोई पार्टी में दोस्तों के साथ में लोग जो शराब पीते हैं उनको बोलते हैं सोशल ड्रिंकर च्छा प्रतिशक्त में से 16 परसेंट लोग मतलब एक वेक्ति छे में से एक वेक्ति छे में से एक वेक्ति उसमें का शराब भी बन सकता है या अल्कॉल एडिक्ट बन सकता है और हमको यह मालूम नहीं कि कौन सा वेक्ति अल्कॉल एडिक्ट बन जाएगा इसका मतलब सोशल ड्रिंकर जो है वो कभी भी उसमें के छे में से एक वेक्ति कोई भी सोशल ड्रिंकर में का अल्कॉल एडिक्ट बन जाएगा या बन सकता है अभी हर वेक्ति को ऐसा लगता है कि मैं तो इतना नहीं पिता हूँ तो इसको किया test है? एक ordinary सामानी लेवल पे हम क्या देख सकते हैं कि कुँछी test है? कि जो test हम उसको देते है या सवाल करते है तो उसमें कि सवाल में से कोई जवाब हां में आते हैं तो हम बोलती कि ने उसको शराब की लथ है या सवाब का रेशन उसको लगा हुआ है. कि मैंने मेरी शाराब का जी तो इस कोई ऐसा कूछ भोलता है किस शार transmitted जो बहुँता है जो घ्यारब आ दिया जाता है तो तो यह वो तॉ वेक्ति अगुशा करता है गुश्जा करता है जुश्चा वहाँ आता है नहीं तो उसको एकट आग पैंट रहा जय् पीतां तीसरा है कि शराब हूं करके उसको खुद को गिल्टी लगता है कि नहीं मैं गिल्टी हूं उसको अपरादिपन की भाहो ना आती है मैंने शराब छोड़ना चाहिए मैंने बंद करना चाहिए मुझे बहुत खराब लगता है ऐसा उसको लग रहा है तो तीसरा है इस सवाल और वो तुरंत शराब पिना चालू कर रहेता है, सुबह जी, तो पहला है कि कट्डाउन करना, उसको लगता है कि कट्डाउन करना चाहिए, C, दूसरा है एनौइड होना, मतलब A, घुसा करना, तिसरा है जी, गिल्टी लगना, और चौथा है, आए उपनिंग के उपर, उसको लगना कि मैंने शराब पिना चाहिए करके, तो इसका मतलब यह है कि वो शराबी है, और उसको शराब का व्यसन है, एडिक्षन है, उसने टीटमेंट लेना चाहिए, वैसे दूसरी और एक टेस्ट है कि जो उसमें बोला जाता है कि आप शराब के सिवाय रह नहीं सकते, मतलब वो शराब तो आपका रोश का जीवन जीने के लिए, काम करने के लिए, उटके काम करना, बातचीत करना, रोश का व्यवार करना, उसके लिए शराब जरूरी लगती है, उसके सिवाय करी नहीं सकते, तो भी उसको बोलते कि यह शराबी है, अब उसके विड्रॉल्स, उसको आते हैं मतलब शराप पिना बंद कर दे और बहुत जबर्दस विड्रॉल आ गया उसको और विड्रॉल मतलब भान घुम जाना मतलब अनकॉंशिस होना या कन्फूजन होना मालूम नहीं कहा है कहा नहीं तो भास होना अभास कोई बुला रहा कोई कुछ मारने आ रहे कोई पीटने आ रहे ऐसा अभास होना ऐसे कोई चीजे धूरना इदर उदर मतलब ऐसा उसको हलुसिनेशन होते रहते है पसिना आता है चक्कर आती है फिट आ जाती है तो ऐसे उसको डेलिरियम बोलते है टेलियम इंट्रेमंस और अल्कोहोल बिड्रावल स्टेट थो ऐसे यदि आती है उसको शराप छोड़ती है तो फिर वो फिर उनको जब withdrawal आता है तो उसके लिए फिर IV fluids देना दबाई देना और फिर जाने के समय जब वो जाता है हॉस्पिटल से चुटी लेके जाता है तो उसको डायसलिफराम की गुली देते है कि जो सुभर शाम गुली लेना चाहिए उसने की गुली लेना को तयार नहीं हो या कठे नहीं होती है तो उसको डायसलिफराम की इंपलांट मथलब चमड़ी गे नीचे डायसलिफराम की गुली रख तो बहुत जोड़ सी रियक्शन आती है और जो रियक्शन आके कभी जान को भी खत्रा हो सकता है तो वो डर से ही वो शराबी फिर शराब लेता नहीं है मलूँ है उसको कि अपने इसके उपर शराब पिएंगे तो आपको यह अपने को रियक्शन आगे और प्राबलम हो जाए करो ताकि लोगों में awareness आजाएंगा कि यह मानसिक बीमारी है, addiction है और उसका ilaž psychiatrist के तरब हो सकता है आप हमें हमारे hospital में patient को ले के आ सकते हैं उनका ilaž हम करेंगे, online consultation कर सकते हैं हमारे से, online counseling, psychology पर हमें नीचे number दे उसके उपर आप संपर्क करो, या patient को बुला सकते हैं, lecture देने के लिए बुला सकते हैं online conferencing के लिए बुला सकते हैं कि यहां लोगों का education करेंगे भाशनों के माद्दे में से या conference के माद्दे में से, so thank you very much for watching, आपको वीडियो अच्छा लागाता है जरूर like करो, subscribe करो, share करो thank you very much झाल